वीरू का सरकस लेखन रिच्छा इंगलेद देव दादा और दादी वीरू को जम्बो बंबो सरकस दिखाने ले गए ये सरकस देखने में बड़ा मज़ा आएगा वीरू खुश होकर बोला सरकस में वीरू को रसी पर चलने वाले नट अलग अलग कर्तब दिखाने वाले और लाल लाल लाक वाले जोकर देखकर बहुत खुशी हुई उसने बार बार तालिया बजाई उस राद वीरू को सपना आया कि उसका अपना एक सरकस है अगली सुभा उसने मा, बाबा, दादी और दादा सबको वीरू सरकस देखने के लिए बुलाया है वीरू अब रसी वाला कर्तब दिखाने के लिए एक उची बंदी हुई रसी पर चलेगा वीरू संभल के चलना, इसमें तुम्हारे गिरने का डर है, मा ने उसे कहा तो वीरू मदारी ने रसी जमील पर रखी और बड़ी सफाई से उस पर चल दिया सब ने ताली बजाई और वीरू ने सबको धन्यवाद दिया वीरू ने अब एक जलते हुए गोले के बीट से छलांग लगाने की सोची यह तो बड़ा हतरनाख है, इसमें आग से जलने का डर है, भाबा ने वीरू को चेताव नी दी तो वीरू करतब दिखाने वाले ने अपना बड़ा सा खेलने वाला चक्का लिया और उसके बीट से कूद गया, सभी ने ताली बजाई, दन्यवाद, दन्यवाद, वीरू ने कहा अब वीरू ने छे गेंदों को एक साथ उच्छालने का मन बनाया अरे ज़रा संभलके वीरू, गेंदे तुम्हारे सिर पर आगिरी तो, दादा ने कहा तो वीरू ने एक बड़ा सा लड़ू लिया और उसे उपर उच्छाल दिया लड़ू सीधे उसके मुह में आगिरा सबने फिर ताली बजाई वीरू लड़ू खाते हुए मुश्किल से धन्यवाद कह पाया अगले करतब के लिए वीरू पिंजरे में बंद एक शेर को बुलाना चाहता है उसकी पुस्तक में सरकस के शेर के कई चित्र है पिंजरे में बंद जानवरों से करतब करवाना कोई अच्छी बात होड़े ही है शेर को गुसा भी तो आ सकता है दादी ने उसे समझाया तो सरकस के वीरु रिंग मास्टर ने अपने प्यारे कुत्ते बोजो को बुलाया और उससे हाथ मिलाया तुम्हारा धन्यवाद बोजो वीरु ने उससे कहा अब लालनाक वाले जोकर वीरु ने अपनी कमर मटकाना शुरू गिया पर उसके लटके छटके में उसकी निकर नीचे सरक गई सब जोर-जोर से हसने लगे बड़ा मज़ा आया वीरु तुमने मज़ेदार खेल दिखाए दादी ने कहा क्या मज़ेदार सरकस के खाब हमने मा, बाबा, दादा और दादी ने एक साथ मिलकर कहा प्रादी ने एक साथ मिलकर कहा प्रादी ने एक साथ मिलकर कहा